आप ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे ministry of road transport and highways, just इस पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद जितने भी Documents आप यहाँ पे देख रहे हो, vehicle tax receipt, fitness certificate, driving licence, registration of vehicle यानी कि RC, व्हीकल इंश्योरेंस certificate, इन सबको आप इशू कर सकते हो। सबसे पहले मैं किसी भी गाड़ी का जो RC है उसे कैसे इशू करना है इसके बारे में बता देता हूं। देखिए, hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आपको ये तो पता होगा ही कि according to ministry of road transport and highways आज के टाइम पे ट्रैफिक पुलिस चेकिंग के वक्त या फिर एंटी क्राइम चेकिंग के वक्त किसी भी गाड़ी का registration certificate, insurance certificate, fitness certificate, tax receipt या फिर driving licence का भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट या फिर हार्ड कॉपी दिखाने का जरूरत अब नहीं है। ये सारे ही Documents आप DigiLocker App या फिर mParivahan app में सेव करके रख सकते हो और इन ऐप्स के जरिए किसी भी वक्त आप इन्हें शो कर सकते हो। ये पूरी तरह से वैलिड है, आपका कोई भी फाइन नहीं लगेगा। तो आगे इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि DigiLocker App में इन सारे ही Documents को आप कैसे सेव कर सकते हो। साथ ही मैं आपको यह भी बता दूं कि जितने भी Documents है, अगर आप इन Documents का फोटो खींच के अपने मोबाइल पर रखते हो तो वो वैलिड नहीं है, आपको इन ऐप्स के जरिए ही शो करना है। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना है कि प्ले स्टोर पे जाना और वहां पे जो DigiLocker App है वो डाउनलोड करना है। ऐप का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके बाद जैसे ही आप इस ऐप को खोलोगे तो सबसे पहले आपको ऑप्शन दिखाई देगा गेट स्टार्टेड का, जस्ट आपको इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद अगर आपने पहले से DigiLocker में अकाउंट बनाया हुआ है तो आप साइन इन कर ले या फिर क्रिएट अकाउंट में क्लिक कर ले। उसके बाद फ्रेंड जस्ट आपको अपना नाम डालना है, फुल नेम डालना है और जो आपका आधार कार्ड में नाम है उसी नाम को यहां पर फिल करें। उसके बाद date of birth, male female other जो भी ऑप्शन आपका है, फिर मोबाइल नंबर और छह डिजिट का पिन जो सिक्योर पिन है उसे सेट कर ले। उसके बाद ईमेल आईडी और आधार नंबर, आधार नंबर आप ध्यान रखिएगा बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सारी जानकारी फिल करने के बाद जस्ट सबमिट में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में एक ओटीपी पिन आएगा, उसे फिल करने के बाद आप यहाँ पे DigiLocker App में साइन इन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, साइन इन करने के बाद आप ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे ministry of road transport and highways, just इस पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद जितने भी Documents आप यहाँ पे देख रहे हो, vehicle tax receipt, fitness certificate, driving licence, registration of vehicle यानी कि RC, व्हीकल इंश्योरेंस certificate, इन सबको आप इशू कर सकते हो। सबसे पहले मैं किसी भी गाड़ी का जो RC है उसे कैसे इशू करना है इसके बारे में बता देता हूं। देखिए, आधार नेम मेरा एमडी दानिश, मैंने यहां पे ऑलरेडी किया हुआ था लॉगिन, तो वो आ गया है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर यानी कि जो गाड़ी का नंबर प्लेट का जो नंबर होता है, जस्ट उस नंबर को आपको यहां पे फिल कर देना है। उसके बाद चेसिस नंबर आपको यहां पे डाल देना है। देखिए, चेसिस नंबर जब भी आप कोई गाड़ी खरीदते हो तो ये जो हमारा Documents कुछ भी मिलता है, रिसिप्ट हुआ या फिर इंश्योरेंस certificate हुआ, इसमें चेसिस नंबर लिखा हुआ होता है। इसके अलावा अगर आपका गाड़ी का ऑलरेडी जो हमारा RC आ चुका है तो वहां पे भी चेसिस नंबर आप देख सकते हो। जस्ट उस चेसिस नंबर को आप यहाँ पे फिल कर दे। उसके बाद जो गेट डॉक्यूमेंट है यहां पे आपको क्लिक कर देना है और जो DigiLocker App है वहां पे आपका जो RC है वो सेव हो जाएगा।
उसके बाद वापस से आपको होम पेज में आना है। नीचे में आप देख सकते हो इश्यूड Documents का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, जस्ट इस पे क्लिक कर देना है। ओके, तो बहुत सारे Documents मैंने ऑलरेडी यहाँ पे सेव करके रखे हैं। तो अभी जो मैंने सेव किया मैं आपको उसके बारे में बताता हूँ। देखिए नीचे में दिखाई दे रहा है registration of vehicle J zero one double E, जो कि मैंने अभी सेव किया है। जस्ट आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आप देख सकते हो कि इस गाड़ी का जो RC है उसका जो Digilocker में वेरीफाइड कॉपी है वो यहाँ पे आप देख सकते हो, सारा डिटेल यहाँ पे दिया गया है। जस्ट इसी तरह से आपको भी इशू कर लेना है, सेव कर लेना है। और सिंपली अगर पुलिस वाला बोले कि गाड़ी का RC दिखाओ तो आप इसे दिखा दोगे, ये पूरी तरह से वैलिड है, कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको नहीं होगा। फिर से मैं वापस जाता हूं एक बार, ठीक है। जो बाकी के Documents है जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे driving licence भी बहुत जरूरी, कोई जरूरी नहीं आज के टाइम पे कि आप ओरिजिनल लेके चलो, आप यहाँ पे भी सेव कर लो। driving licence के लिए क्या करना है, आधार नेम और डेट ऑफ बर्थ जो कि ऑलरेडी सेव हो चुका है, तो सिंपली driving licence का नंबर जो कि dl में लिखा हुआ भी होता है, इस नंबर को आप यहां पे डाल दो और गेट डॉक्यूमेंट में क्लिक कर दे। फिर उसके बाद आप वापस आ जाए, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ, इश्यू डॉक्यूमेंट में चले जाए और यहाँ पे driving licence आपको दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हो कि इस तरह से ये कॉपी भी यहाँ पे सेव हो गई है। फ्रेंड्स इसी तरह से आप अपनी गाड़ी के जो बाकी Documents है, व्हीकल टैक्स रिसिप्ट हो गया, फिटनेस certificate हुआ, व्हीकल इंश्योरेंस हुआ, जस्ट इसी तरह से डाल सकते हो। जैसे कि व्हीकल इंश्योरेंस certificate में क्या डालना है, तो आधार नेम ऑलरेडी आया हुआ है, व्हीकल का रजिस्ट्रेशन नंबर, सन, वाइफ या डॉटर जो भी आपका जो RC में है, तो मैं सन के जगह एमडी मोहम्मद उमर डाल देता हूं। फिर चेसिस नंबर और गेट डॉक्यूमेंट। जस्ट इसके बाद सिंपली हम वापस आके इशू डॉक्यूमेंट में देखेंगे तो आप देख सकते हो कि व्हीकल का जो इंश्योरेंस certificate है वो भी यहां पे शो कर देगा। आप देख सकते हो कि जो मेरे bike का जो इंश्योरेंस है वो 31 जनवरी 2026 तक वैलिड है। तो फ्रेंड्स इस तरह से सिंपली आप अपनी गाड़ी के जो मेनली Documents है, जो मेन Documents है, उन्हें आसानी से DigiLocker App के थ्रू सेव कर सकते हैं, शो कर सकते हैं। और इस तरह से आपको ये हेडेक नहीं रहेगा कि ओरिजिनल कहीं गुम जाए या फिर ओरिजिनल फट वगैरह जाए, उस तरह का जो छुटकारा, जो टेंशन है, उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन एक डॉक्यूमेंट ऐसा जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखाना भी चाहूंगा, ये डॉक्यूमेंट है Pollution Certificate, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन ये डॉक्यूमेंट आपको यहां पे सेव करने का ऑप्शन नहीं है। तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप इस तरह से हार्ड कॉपी अपनी गाड़ी में कैरी कर सकते हो Pollution Certificate का, या सिंपली जब आप Pollution Certificate बनाते हो तो उस टाइम पे आपके मोबाइल नंबर पे एक मैसेज आता है, जस्ट उस मैसेज को भी अगर आप शो कर दोगे तो आपको ये कैरी करने का जरूरत नहीं पड़ेगा, उस मैसेज से भी काम चल जाएगा। वैसे नई BS6 गाड़ियों का Pollution Certificate लगता है कि नहीं लगता है या कब बनाना चाहिए, इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो बनाया है, लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से DigiLocker App के हेल्प से आप इन सारे Documents को अपने मोबाइल पे सेव कर सकते हो, जो कि बहुत ही ज्यादा आपको काम में आने वाला है। वैसे mParivahan app में इन सारे Documents को कैसे सेव किया जाता है, अगर आप ये जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। फ्रेंड्स ये तो सारी बातें हो गई Documents की, लेकिन अगर आपके पास car है और आप अपने car के लिए 100% जेन्युइन Spare Parts चाहते हो तो इसमें आपकी हेल्प करेगा Boodmo dot com. Boodmo dot online spare parts के एक्सपर्ट है और यहां से आप इंडियन कंपनीज के साथ साथ जितनी भी विदेशी कंपनी की गाड़ियां हैं उनका 100% जेन्युइन स्पेयर पार्ट्स आसानी से online ऑर्डर कर सकते हो। इंटरफेस बहुत ही सिंपल है, जस्ट आपको अपने car की manufacturing company, model, year, variant डालना है। उसके बाद आप अपने car के लिए पार्ट्स को सर्च कर सकते हो। अलग-अलग पार्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे, आपको जौन सा भी पार्ट चाहिए आप उससे ऑर्डर कर सकते हो। यहां पे खास बात यह भी है कि आपको अपने car के मॉडल के हिसाब से OEM कैटलॉग भी देखने को मिल जाएगा। car के अलग-अलग सेक्शन जैसे engine, transmission, air steering, air conditioning और भी जो अलग-अलग सेक्शन है वहां का आपको कैटलॉग मिल जाएगा। उस कैटलॉग में उस सेक्शन के जितने भी पार्ट्स है उनका डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। पार्ट का नंबर, डिस्क्रिप्शन, कितना पार्ट का क्वांटिटी लगने वाला है, पार्ट नेम, ये सब आप वहां पे देख सकते हो। इसके साथ ही आप यहां पे हर एक पार्ट की अपने car के साथ कंपैटिबिलिटी को भी चेक कर सकते हो। उसके बाद आप यहां से इन पार्ट्स को आसानी से ऑर्डर भी कर सकते हो और Boodmo डॉट कॉम में आपको 10 दिन का रिटर्न पॉलिसी भी दिया गया है। तो फ्रेंड्स, Boodmo डॉट कॉम के वेबसाइट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप यहां से अपने car के लिए पार्ट्स को जरूर से ऑर्डर करें। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.